नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गजाला प्रवीण। जब दुनिया के सबसे बड़े जहाज़ टाइटैनिक का जिक्र होता है तो जहन में फिल्म टाइटैनिक आ ही जाती है, लेकिन आज हम टाइटैनिक के उस जहाज़ की बात कर रहे हैं जिस पर फिल्म बनी थी। टाइटैनिक को डूबे एक सौ आठ साल हो चुके हैं। ऐसे में जो लोग टाइटैनिक का दीदार करना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। जी हाँ, अब आप खुद समुद्र की गहराई में टाइटैनिक के मलबे को देख सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको करीब तिरानवे लाख रुपए खर्च करने होंगे, जिसके बाद समुद्र की सतह से तकरीबन बारह हज़ार चार सौ सड़सठ फीट नीचे की यात्रा करनी होगी। पनडुब्बी के जरिए लोग डूबे हुए टाइटैनिक के दर्दनाक हादसे का भी एहसास कर सकेंगे। पानी के नीचे की दुनिया की खोज करने वाली एक कंपनी ने Titanic survey expedition दो हज़ार इक्कीस प्रोजेक्ट की घोषणा की है। इस दौरान लोगों को टाइटैनिक के मलबे की सैर कराई जाएगी। फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक Ocean Gate एक्सपीडिशन का प्रोजेक्ट पानी के नीचे टाइटैनिक के मलबे की खोज और रिसर्च के लिए नागरिक विशेषज्ञों को mission Specialist के तौर पर ट्रेनिंग देगा। Ocean Gate के मुताबिक इस मिशन के स्पेशलिस्ट जिन्हें विशेषज्ञता में शामिल होने के लिए स्वीकार किया जाएगा, वो नागरिक वैज्ञानिकों और खोजकर्ताओं को मलबे वाली जगह पर ले जाने में अहम भूमिका निभाएंगे। पहले शेड्यूल की शुरुआत जुलाई के मध्य से मई के अंत तक होगी और इसके लिए छह मिशन निर्धारित किए गए हैं। पहला मिशन दस दिनों तक चलेगा और इसमें पांच पनडुब्बी गोताखोर शामिल होंगे, जो नागरिक वैज्ञानिकों और खोजकर्ताओं को मलबे की साइट पर ले जाएंगे। फॉक्स न्यूज़ की माने तो हर मिशन पर जाने के लिए नौ योग्य वैज्ञानिकों को मंजूरी दी जाएगी। पांच व्यक्तियों पर केवल तीन mission Specialist की इजाज़त दी जाएगी। साल उन्नीस सौ बारह में इंग्लैंड में न्यूयॉर्क जाते वक्त अपने पहले ही सफ़र में टाइटैनिक डूब गया था और ये अपने साथ ले गया था पंद्रह सौ से भी ज़्यादा लोगों की ज़िंदगी। हालांकि करीब इकतीस साल पहले उन्नीस सौ पिचासी में इसके मलबे को समंदर में खोज निकाला गया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।